So hey guys welcome back your class and this is your Vijay here और बहुत बहुत दोस्तों आपका स्वागत है दोबारा से हमारे Epaathshaala के चैनल में। So as you know that हम क्लास इलेवेंथ की अकॉर्डिंग टू न्यू सिलेबस जो कार्टून की सीरीज़ थी वो स्टार्ट कर रहे थे। और दोस्तों कार्टून की जो स्टडी हम कर रहे थे, अगर आप सभी को याद हो, हमने कहीं ना कहीं पहले भी वीडियो डाली हुई हैं। जितने भी चैप्टर्स कार्टून के अंदर, जितने भी कार्टून हैं जो चैप्टर्स के अंदर अवेलेबल हैं, पहली वाली जो बुक थी उसके ऊपर भी हमने कार्टून के बारे में काफ़ी अच्छे तरीके से एक्सप्लेन करा हुआ है। आपका काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स रहा था। और अब हम इसके साथ में ही जो दूसरी बुक है पॉलिटिकल थ्योरी, उसके भी कुछ कार्टून्स हैं जो हम आज हम स्टडी करने वाले हैं। आज हम बात करेंगे पूरी तरीके से कि इस पॉलिटिकल थ्योरी के अंदर जो इम्पोर्टेंट कार्टून है वो पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से कितने ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। और साथ में अगर बच्चों आपकी कुछ और भी डिमांड है तो आप ज़रूर हमें कमेंट करिए, हम उन पे पूरी तरीके से काम करने की कोशिश करेंगे। अगर आपने वीडियो नहीं देखी है हमारी कार्टून स्टडी की तो आप इंडियन वाली जो बुक थी कॉन्स्टिट्यूशन एट वर्क, उसकी भी वीडियो जाके वॉच कर सकते हैं, क्योंकि कार्टून वाले जो क्वेश्चंस होते हैं ना पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा टफ होते हैं। बच्चों को समझ में नहीं आते कि एग्जैक्टली कार्टून के इन क्वेश्चंस में क्या लिखना होता है। तो मैंने उन्हीं क्वेश्चंस को उठाया है जो सिर्फ पूरे कार्टून की एक्सप्लेनेशन करते हैं। आप चाहे तो हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम के जो भी बच्चे एज it is जो क्वेश्चंस मैं इसमें लिखवा रहा हूँ, आप वीडियो को रोक कर बहुत आसानी से उन क्वेश्चंस को कॉपी पे राइट डाउन कर सकते हैं। और चाहे तो अगर आपको इससे रिलेटेड नोट चाहिए तो हमारे वो डिस्क्रिप्शन में हमने आप सभी को लिंक दिया हुआ है, आप वहाँ से भी नोट्स को अवेल कर सकते हैं बहुत आसानी से। कार्टून वाली स्टडी जो हमने इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन एट वर्क वाली बनाई थी, उस वीडियो के दो पार्ट हैं, ये ध्यान रखिएगा। और अब हम जो पॉलिटिकल थ्योरी की पढ़ने जा रहे हैं दोस्तों, उसमें सिर्फ एक ही पार्ट आएगा और वो आपके लिए बहुत आसान होगा, मेरे ख्याल से कोई बड़ी बात नहीं होगी आपको उसको समझने के लिए भी। तो आज वीडियो के अंदर कुछ नया है तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो बेसिकली अगर मैं अपने बारे में बताऊं, आज पहली बार मैं अपने बारे में स्टूडेंट्स को बताने जा रहा हूं, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट ने ये चीज़ पूछी कि सर आप कहाँ से बिलोंग करते हैं, क्या है, क्या कर रहे हैं, क्या कर चुके हैं, उससे रिलेटेड थोड़ी सी बातें। सो बेसिकली मैं पिछले आठ साल से टीचिंग लाइन में ही हूँ, तो इस हिसाब से मुझे आठ साल का एक्सपीरियंस है बच्चों को पढ़ाने का। और स्पेशली अगर आप देखेंगे तो मैं स्पेशलिस्ट ह्यूमैनिटी सब्जेक्ट ही पढ़ाता हूँ। ह्यूमैनिटी सब्जेक्ट के अंदर अभी जितनी भी सीरीज़ हमारी चली है वो ज़्यादातर पॉलिटिकल हिस्ट्री, ज्योग्राफी की है। आगे और भी आएंगी, हमारे साथ और टीचर्स भी जुड़ेंगे, हम अपनी टीम को और ज़्यादा बनाने की कोशिश करेंगे। और साथ में दोस्तों मैंने एमए करी हुई है इग्नू यूनिवर्सिटी से जो दिल्ली के अंदर है।
वहाँ से मैंने मास्टर इन पॉलिटिकल साइंस करी है। और यहाँ पे दोस्तों मैं टीचिंग लाइन को और ज़्यादा अच्छे तरीके से आगे पहुँचाना चाहता था, सो that is why मैंने यहाँ पे आप देख सकते हैं यूट्यूब चैनल ज्वाइन करा। और Epaathshaala चैनल पे हम पिछले कई सालों से, दो साल से तीन साल से तो काफ़ी अच्छे तरीके से एक्टिव है और इसी वजह से हमारे चैनल पे एट मिलियन व्यूज़ है। और वो बहुत बहुत thank you आप सभी का कि आपने इसको इस रिस्पॉन्स तक पहुंचाया। और उसके अलावा हम अपनी Epaathshaala ब्लॉग डॉट कॉम एक वेबसाइट है, उसको चलाते हैं, जिसमें आप सभी नोट्स जो हैं वो अवेल कर सकते हैं बहुत आसानी से। उस पर हम काम करते हैं और ये कंटिन्यू प्रोसेस है जो होता ही रहेगा। अब दोस्तों इस वीडियो के अंदर कुछ नया है, वो नया क्या है दोस्तों? इस वीडियो के अंदर नया ये है कि अनअकैडमी एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो अभी एक अनअकैडमी Ascend करके इन्होंने पूरी तरीके से एक नई तरीके की गाइडलाइन इन्होंने चलाई है। और जो स्टूडेंट, देखो आप यूट्यूब चैनल से पढ़े, अनअकैडमी से पढ़े, मेन आपका पढ़ना है और पढ़ने के साथ साथ आप अपने एनुअल एग्ज़ाम के अंदर एक सही तरीके से मार्क्स का गोल कर सकें और वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। और इस वजह से अनअकैडमी प्लेटफॉर्म ने छठी से लेके बारहवीं क्लास तक के बच्चों के लिए एक स्कॉलरशिप तरीके का मैं बोल सकता हूँ जो पाँच लाख रुपए का है, वो इन्होंने एक प्लेटफॉर्म दिया है जहाँ पे जितने भी बच्चे हैं जो ऑल ओवर इंडिया के अंदर पढ़ रहे हैं, सीबीएसई या एनसीईआरटी बेस्ड स्टूडेंट, वो यहाँ पे आ सकते हैं, रजिस्टर्ड कर सकते हैं। और ये सबसे अच्छी बात जो मुझे लगी इसके अंदर, ये फ्री ऑफ कॉस्ट है, आपको एक रुपया खर्च करने की ज़रूरत नहीं है। अगर पैसे खर्च करने की ज़रूरत होती तो मैं आपको गारंटी दे रहा हूँ कि मैं खुद आपको ये चीज़ बोलता ही नहीं। लेकिन अनअकैडमी Ascend जो है एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहाँ पे छठी से बारहवीं के बच्चे हर टाइप के कोर्स को आसानी से फ्री ऑफ कॉस्ट सीख सकते हैं। सबसे अच्छी बात यही है। अगर आप अपने एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, सपोज़ मान लीजिए कि आप पॉलिटिकल साइंस है, इलेवेंथ क्लास की बात नहीं हो रही, इलेवेंथ क्लास की ही वीडियो है, लेकिन यहाँ पे छठी से लेके बारहवीं क्लास के बच्चे एवरी सब्जेक्ट एवरी टीचर वहाँ पे अलग-अलग है, जहाँ पे आप बहुत आसानी से, आपको कुछ नहीं करना है, सिर्फ आपको एक ऐप डाउनलोड करना है, आपको एनरोल करना होगा। और एनरोल करने के लिए आपको अनअकैडमी जो वेबसाइट है या अनअकैडमी ऐप है वहाँ पे जाके आपको अनअकैडमी ऐप मिल सकता है। इवन हमने वीडियो की डिस्क्रिप्शन के अंदर भी बता रखा है कि आप किस तरीके से उसमें एनरोल कर सकते हैं या आपको क्या करना पड़ेगा। छठी से बारहवीं क्लास के सभी बच्चों के लिए बहुत आसान है, आपको अनअकैडमी ऐप ज्वाइन करना है, उसमें अपने आप को एनरोल करना है। आप जिस भी सब्जेक्ट के स्टूडेंट हैं आप उसके अंदर उस चीज़ पे जाइए और जाने के बाद आप बहुत आसानी से आप अपने अपने ट्रैक को देख सकते हैं कि आपकी तैयारी कैसे चल रही है। तो तैयारी के हिसाब से मेरे हिसाब से बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप अपनी तैयारी को 95 प्लस करना चाहते हैं तो ज़रूर एनरोल कीजिए, फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई दिक्कत वाली बात है भी नहीं। और अपना गोल सेट करेंगे अगर आप, तो आप काफ़ी अच्छी तरीके से प्रिपेयर हो सकते हैं।
अगर आपको इसके बारे में और भी ज़्यादा जानना है तो मैं आगे और भी बता दूंगा, लेकिन अभी आप चाहें तो हमारे डिस्क्रिप्शन में जाके एनरोल कर सकते हैं बहुत आसानी से। सभी के लिए अलग-अलग लिंक प्रोवाइड की हुई है। और दूसरी सबसे इम्पॉर्टेंट बात, सपोज़ मान लीजिए कि स्टूडेंट जो स्पेशलिस्ट टीचरों से पढ़ना चाहते हैं, जैसे कि केमिस्ट्री का एक स्पेशलिस्ट टीचर हो सकता है, जैसे मेरे जैसे पॉलिटिकल टीचर हो गए, ज्योग्राफी जैसे टीचर हो गए, हिस्ट्री जैसे टीचर हो गए। अगर दोस्तों आप हमारे अनअकैडमी प्लेटफॉर्म पे जो आप जाएंगे, अगर आप ऐप के थ्रू जाएंगे या किसी भी थ्रू जाएंगे, अगर आप कोई भी कोर्स है जैसे कि आप यूपीएससी हो गया या किसी भी एग्ज़ाम के फीडबैक में हो गया, अगर आप उस कोर्स को परचेज़ भी करना चाहेंगे तो आप हमारे इस जो रेफरल कोड है जो E P S one two three है, अगर आप इसका इस्तेमाल करेंगे तो आपको टेन परसेंट डिस्काउंट मिलेगा। तो ये बहुत अच्छी बात है कि आप हमारे थ्रू जा रहे हैं, अगर किसी दूसरे प्लेटफॉर्म पे भी तो वहाँ पे भी आप आफ्टर ट्वेल्थ या इलेवेंथ में या किसी भी क्लास में अगर आपको स्पेशली कोई कोर्स बाय भी करना है तो आप ये कोड इस्तेमाल कर सकते हैं और आप वहाँ से उस कोर्स को परचेज़ भी कर सकते हैं। तो सबसे पहले तो यही है कि जो Unacademy Ascend Ascend चल रहा है उस पर एनरोल कीजिए, उसका फ़ायदा उठाइए, फ्री ऑफ कॉस्ट है वो तो, ये तो बात की बात है, लेकिन आप उस चीज़ को ज़रूर फोकस करिएगा। तो अब हम आगे स्टार्ट करने जा रहे हैं जो हम पॉलिटिकल थ्योरी के कार्टून के बारे में बताएंगे। ओके, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा।
तो भाई सबसे पहले ये दिखाने की कोशिश करा गया पहले कार्टून के अंदर। आपको पता है कि जिस तरीके से एक मंत्री या पार्षद जो होता है उसके घर के अंदर कुछ ऐसा माहौल दिखाने की कोशिश करी जाती है कि पार्षद हमेशा लोगों से पॉलिटिकल डिस्कशन करता रहता है, तो कहीं ना कहीं उसका इफ़ेक्ट, राजनीति का इफ़ेक्ट कहीं ना कहीं उसकी फैमिली और उसके बच्चों पे भी पड़ता है। इस कार्टून में ये दिखाने की कोशिश करी गई है और उसके थ्रू आपसे कुछ क्वेश्चंस पूछे गए हैं। So I am giving some question to you और आपको बहुत ईजी एनालाइज हो जाएगा कि हाँ यार सही मायने में ऐसा होता है रियल लाइफ में, पॉलिटिकल बेसिस पे देखा जाए तो ऐसा होता है। जैसे कि यहाँ पे एक महिला अपने हस्बैंड से बोल रही है कि आपको राजनीति से संन्यास ले लेना चाहिए, that means retirement ले लेना चाहिए, क्योंकि उसको ऐसा लगता है कि यहाँ पर जो उनके कामकाज है उससे कहीं ना कहीं उनकी फैमिली पर या उनके बच्चों पर बुरा असर पड़ रहा है। ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि वो सोचता है कि जिस तरीके से नेता जो होते हैं, मतलब इनकी जो वाइफ इनको बोल रही है कि जिस तरीके से नेता जो होते हैं वो हर किसी से धोखाधड़ी, झूठ बोलकर काम चला लेते हैं। एग्जाम्पल के लिए अगर आप देखेंगे कि हर नेता बोलता है कि यार हमें इलेक्शन में जिता दो, हम आपकी गलियां स्वर्ग जैसी कर देंगे, घर में मतलब मीठा पानी आएगा, खुशहालियाँ रहेंगी, दुखी चले जाएंगे, फलाना ढिमकाना, मतलब बहुत सारे झूठे वादे से भरे प्रॉमिस करते हैं ये लोग, और इसका इफ़ेक्ट कहीं ना कहीं उनके बच्चों पे दिखाई देता है। तो इस हिसाब से क्वेश्चन पूछा गया है इसके अंदर, जिसमें से नंबर वन क्वेश्चन क्या है दोस्तों? नंबर वन क्वेश्चन है what does the cartoon represent. That means cartoon दिखाने की कोशिश क्या कर रहा है। अब बहुत से लोगों को समझ में नहीं आता है कि कार्टून में असली सही मायने में एक्सप्लेनेशन है क्या। तो सही मायने में अगर आप देखें तो कार्टून के अंदर एक्सप्लेनेशन दे रखा है demerits of the politicians. Politician मतलब राजनेताओं के गलत और गंदे कामों के बारे में, जिस तरीके से गलत तरीके से लोगों से झूठ बोलते हैं, धोखाधड़ी करते हैं, अपने प्रॉमिसेस अपने वादों को पूरा नहीं करते हैं, तो वो डीमेरिट्स हैं। That means गलत चीज़ें हैं। और इसकी वजह से आप देखेंगे बच्चे का भी कहीं ना कहीं इफेक्ट है, यानी कि बच्चा भी इस वजह से अपनी फैमिली में, अपने दोस्तों में, अपने सर्कल में झूठ बोलता है, धोखाधड़ी करता है। उसको लगता है कि जिस तरीके से मेरे फादर जनता को बेवकूफ़ बनाते हैं, जनता से झूठ बोलते हैं, सारे प्रॉमिसेस निभाते नहीं हैं और उनका भी काम चल रहा है, तो इस हिसाब से मुझे भी लगता है कि मैं अगर जनता के अलावा मैं अपने दोस्तों से, रिलेटिव से, फैमिली से झूठ बोलूँगा तो मेरा भी काम चलता ही रहेगा। तो इस हिसाब से दूसरा क्वेश्चन यही है, mention, mention some drawbacks of the politics. That means politics की कुछ बुरी बातें आपको बतानी है। देखो शुरुआती समय से बड़े-बड़े, अ, हमारे जो लोग हैं उन्होंने शुरुआती समय से ये कहा है राजनीति किसी की सगी नहीं है। राजनीति में राजनेता अपने बाप का भी नहीं होता है, लोगों का ऐसा कहना है। सॉरी मैं बाप का कह रहा हूँ, लैंग्वेज थोड़ी सी ऑड लग रही होगी, लेकिन सही मायने में, अ, पॉलिटिक्स की गलत बातें हैं। तो ड्रॉबैक्स हमें देखने हैं। ड्रॉबैक्स में अगर आप देखें, mostly leader tell a lie frequently even in the family to influence their young ones, है ना। तो यहाँ पे हम देखते हैं कि कहीं ना कहीं, अ, अपनी राजनीति चमकाने के लिए राजनेता कंटिन्यू झूठ ही बोलते रहते हैं और इस चीज़ को डर्टी गेम, गंदी राजनीति बोली गई है। On the principle of every one is fair to win the power. यहाँ पर ऐसा बोला जाता है ना, इश्क और जंग में सब कुछ जायज़ है, और यहाँ पे राजनीति के अंदर सेम यही पॉइंट ऑफ व्यू है कि राजनेता को अपनी गद्दी के लिए, अपनी गद्दी को जीतने के लिए डर्टी गेम खेलना भी जायज़ है। इस हिसाब से कहीं ना कहीं पॉलिटिक्स की डीमेरिट्स अब आपको समझ में आ गई होगी। I hope you cartoon जो है आपको बहुत ही अच्छी तरीके से एक्सप्लेन हो रहा है। अभी भी अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है बच्चों तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं।
अब हम आगे बढ़ते हैं दूसरे कार्टून की तरफ। अब आप यहाँ देखेंगे इस कार्टून के अंदर इसमें कुछ ऐसा सिस्टम दिखाया हुआ है आप सभी को, जिसमें दिखाया हुआ है कि जो मिडिल क्लास फैमिली है, जिनके घरों के अंदर नौकर लोग काम किया करते हैं, तो उस हिसाब से ये जो कार्टून दिखाया गया है, ये दिखाया गया है कि प्रवासी मजदूरों के बिना भारत में शहरी मध्यम वर्ग का एक दिन का जीवन कैसा होगा। That means देखो, आप ये मान के चल सकते हैं कि एक सिक्के के दो पहलू होते हैं। जिस तरीके से समाज का एक इकोसिस्टम चल रहा है ना, अगर उसमें से कोई भी चीज़ ब्रेक हो जाए, कोई भी चीज़ टूट जाए, तो कहीं ना कहीं अर्थव्यवस्था, डेली लाइफ, उसका छितर-बितर हो सकता है। अपनी लाइफ में भी आप अगर आप देखें तो देखो, हर किसी फैमिली के अंदर हर किसी का अपना अपना रोल होता है। जैसे कि आपने इकोसिस्टम देखा होगा, इकोसिस्टम में भी हर किसी का अपना अपना रोल होता है। उस इकोसिस्टम के अंदर अगर कोई भी बंदा मिस हो जाए तो आप सोचते हो वो इकोसिस्टम पूरी तरीके से टूट सकता है। तो ये वो सारी फैमिली मिडिल क्लास फैमिली है जो वर्किंग क्लास है और जो कहीं ना कहीं इमिग्रेंट नौकर जो इनके घरों में काम करते हैं, अगर वो एक दिन भी ना आए तो सोचिए उनकी लाइफ में कितना ज़्यादा मतलब इफ़ेक्ट हो सकता है, कितना ज़्यादा वो पूरी तरीके से अपने काम धंधों से विचलित हो सकते हैं। So this is the cartoon behind this, और इस वजह से इसमें कुछ क्वेश्चंस पूछे गए हैं। And the question is that what does the cartoon represent. इस कार्टून में दिखाने की कोशिश क्या की जा रही है? इस कार्टून में दिखाने की कोशिश ये की जा रही है, cartoon comments on the life of urban Indians middle class without immigrant workers. That means प्रवासी मजदूरों के बिना यहाँ पर जो शहर के रहने वाले मध्यम वर्ग क्लास की फैमिली के लोग हैं वो कैसे हैं। देखो, मैं एक एग्जांपल देता हूँ आपको, आपकी लाइफ का सीधा साधा एग्जांपल। आप मान लीजिए कि आपके घर के अंदर आ, कचरा फेंकने वाली कोई भी एक मैन हो सकता है, वुमेन हो सकता है, जो आपके घर से कचरा उठा के लेके जाता है और कुछ महीने के पैसे चार्ज करता है। वो उसकी कंडीशन है, इस वजह से वो वो काम कर रहा है। लेकिन यहाँ पर सपोज मान लीजिए कि वो इमिग्रेंट जो, जो मजदूर है, जो ये निचले दर्जे का काम कर रहा है या किसी भी प्रकार का प्रोफेशन कर रहा है, और वो आपके घर में ना आए, तो सोचिए आपके घर में कितना ज़्यादा कूड़ा हो जाएगा और आपको कहीं ना कहीं वो चीज़ खुद जाके फेंकनी पड़ेगी, तो कितना आपको ऑकवर्ड सा लगेगा। सपोज मान लीजिए कि आपने अपने कार धोने के लिए किसी वर्कर को रखा हुआ है और वो वर्कर कार धोने से मना कर दे, या मैं कह दूँ वो कार धोने के लिए आ ही नहीं रहा, तो सोचिए आप ऑफिस जाते वक्त पहले आपको गाड़ी साफ करनी पड़ेगी आधे घंटे पहले, फिर जाके आप ऑफिस जाएंगे। सेम हर किसी की लाइफ में अलग-अलग सीन दे रखा है। जैसे कि मान लीजिए कि आपने सब्जी बनाने वाली या सब्जी खरीदने वाली किसी को आपने रखा हुआ है, लेकिन वो नहीं आ रही है, तो सोचिए, मतलब कहने का मतलब ये है कि इस कार्टून में दिखाने की कोशिश करेगी कि इमिग्रेंट वर्कर्स जो होते हैं वो कहीं ना कहीं जो शहरी मिडिल क्लास फैमिली है उनमें बहुत ही अहम रोल निभाते हैं। अच्छा, उसके बाद दूसरा क्वेश्चन ये कि what are the persons performing in the cartoon. इस कार्टून के अंदर जो पर्सन्स है वो क्या परफॉर्म कर रहे हैं? तो ladies and the womens of the middle class family are cleaning, washing their utensil और मेनी थिंग्स। भाई वो खाना भी बना रहे हैं, कूड़ा भी फेंक रहे हैं, बच्चों को संभाल रहे हैं, कपड़े धो रहे हैं, बर्तन धो रहे हैं, कार धो रहे हैं, घर की सफाई कर रहे हैं, बाहर का सामान ला रहे हैं। इवन टीचर जो है बच्चों को पढ़ा रही है, लेकिन अगर उसका कोई छोटा बच्चा है तो उसे भी संभाल रही है। अ, जो पेरेंट्स कभी बच्चों को स्कूल ले जाते समय नहीं ले जाता था वो भी ले जा रहा है। तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें क्रिया दिखाने की कोशिश करी जा रही है जिसमें, अ, डेली की रोज़मर्रा की चीज़ों में जो मिडिल क्लास फैमिली होती है वो दूसरे बंदों पे तो डिपेंड होती है, लेकिन कहीं ना कहीं आप ये देखने की कोशिश करेंगे अगर इमिग्रेंट मजदूर नहीं होते हैं तो उनका क्या होगा। So I hope you getting this cartoon very easily. Okay, so next अब हम दूसरे कार्टून की तरफ चलते हैं। दूसरे कार्टून में ये दिखाने की कोशिश करी गई है पिछड़े देशों के बारे में, और पिछड़े देशों में आप देख सकते हैं कि रोजगार, शिक्षा, मकान की बातें, इन पे जो पिछड़े देश हैं वो ज़्यादातर फोकस नहीं करते हैं और वो अणुबम के बारे में एक भी शब्द नहीं बोलते हैं। ऐसा कारण क्यों है? देखो, अगर आप ये कोशिश करेंगे which country are been represent in this cartoon, इस कार्टून के अंदर कौन सी कंट्री के बारे में ज़्यादा अच्छे तरीके से बताया गया है। देखो, इस कार्टून से किसी कंट्री को रिप्रेजेंट तो नहीं किया जा सकता, लेकिन हाँ, इस कंट्री में जो ये चीज़, अ, जो ये कार्टून दिखाई दे रहा है, इसमें कंट्री को रिप्रेजेंट करा जा रहा है ऑल बैकवर्ड क्लासेस से, मतलब पिछड़े हुए देशों का रिप्रेजेंट करा जा रहा है इसके अंदर। पिछड़े हुए देश अब कोई भी हो सकता है, अब मैं स्पेशल, स्पेशल किसी कंट्री को ये नहीं बोल सकता कि पिछड़ी हुई कंट्री, बैकवर्ड्स कंट्री हो गई है जो या तो अभी डेवलपिंग हो रही है या डेवलप्ड हुई नहीं है। तो वो सारी बैकवर्ड कंट्री जिनमें टेक्नोलॉजी नहीं है, शिक्षा का स्तर अच्छा नहीं है, मकानों की सुविधा अच्छी नहीं है, रोजगार बहुत ज़्यादा नहीं है लोगों के पास, है ना, ये सारी चीज़ें। अच्छा, what is the worry of this country? अगर जो ऑल बैकवर्ड क्लासेस है उनकी टेंशन क्या है भाई? उनकी टेंशन है they they all are worried about, सारे के सारे वरिड है कि भाई एजुकेशन के फील्ड में, शहरीकरण की फील्ड में, कंस्ट्रक्शन के फील्ड में, अनएम्प्लॉयमेंट की फील्ड में कोई ना कोई डेवलपमेंट होना चाहिए जो नहीं हो रहा है, जो धीरे धीरे करके होगा, जो बहुत ज़्यादा समय ले सकता है, है ना। तीसरा क्वेश्चन है about what they are thinking and why. मतलब ये जो कंट्री है, जो ऑल बैकवर्ड कंट्रीज हैं, वो क्या सोच रही हैं? They don't like to utter even a single word about the atom bomb. देखो, जो डेवलपिंग कंट्री है या बैकवर्ड क्लास की कंट्री है भाई, वो पहले अपने शिक्षा, शहरीकरण, अपनी कंस्ट्रक्शन की व्यवस्थाएं, रोजगार जैसी बेरोजगारी जैसी चीज़ें, इन पे ज़्यादा फोकस करेगी। वो कंट्री कभी नहीं कहेगी कि यार हमें न्यूक्लियर बम से रिलेटेड बात करनी चाहिए, स्पेस में क्या बदलाव हो रहा है उनमें बात करनी चाहिए। वो इवन सिंगल वर्ड वो आइटम बम के बारे में बोलेंगे भी नहीं, क्योंकि उनकी कंट्री को पता है, because they know peace is initial for the development of the country. Backward classes के लिए दोस्तों कहीं ना कहीं आप देखेंगे आइटम बम जैसी चीज़ें तो बहुत दूर की बात है। वो देखेंगे सबसे पहले अपनी इनिशियल चीज़ों को पूरा करना, वो अपने शहरों के अंदर, गांव के अंदर, अपने देश के अंदर पहले रोजगार की व्यवस्था, शिक्षा की व्यवस्था, मकान की व्यवस्था, इनको पहले वो, अ, करने की कोशिश करेंगे। And this is about the peace of in our country. अगर हमारी कंट्री के अंदर पीस रहेगा, शांति रहेगी, तो हम इन चीज़ों के ऊपर सभी, अ, तरीके से फोकस कर पाएंगे और डेवलप्ड होने की कोशिश करेंगे। I hope you getting this point very easily. और ये, अ, सारी चीज़ें थी जो आपने दूसरी कार्टून, दूसरी बुक में देखी थी। और सबसे अमेजिंग बात तो यही है कि दूसरी वाली बुक में सिर्फ इतने से ही कार्टून है एंड सभी कार्टून्स हमने एक्सप्लेन करे हैं आपको, और I hope आप समझ रहे होंगे। और जो मैंने आपको अभी वीडियो की शुरुआत में बातें बोली थी उन पे ज़रूर फोकस करिएगा, जो चीज़ें आपको करने के लिए बोली गई है उसे ज़रूर करिएगा। And this is about in this video and I hope you like this. अपना रिस्पॉन्स ज़रूर दीजिएगा कमेंट के साथ, वीडियो को लाइक करके या डिसलाइक करके, कैसे भी। तो मिलते हैं अब जल्द ही हम वीडियो के अगले पार्ट में। This is it in this video, और हमने ये कार्टून की सीरीज़ ख़त्म कर दी है।
तो लास्ट में दोस्तों, अगर आप वीडियो को देख रहे हैं और Epaathshaala चैनल के आप सब्सक्राइबर हैं या नए सब्सक्राइबर हैं, तो Epaathshaala की टीम से आप सभी को यही रिक्वेस्ट है कि आप इन सभी वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें और कोशिश करें कि आप दूसरों को शेयर करवाने के लिए बोलें, क्योंकि आप जितना वीडियो को शेयर करेंगे उतना ही हम और लोगों की मदद कर पाएंगे, क्योंकि पढ़ेगा इंडिया जब ही बढ़ेगा इंडिया। तो वीडियो के लास्ट में वीडियो को एंड तक देखने के लिए, चैनल को सपोर्ट करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।